So the question we have is from each corner of a square of side 4 centimetre, यानी कि पहली चीज़ तो हमें ये गिवन है कि जो स्क्वायर है उसकी साइड है दैट इज़ ए हम जिसे मानते हैं वो 4 सेंटीमीटर की है। Next 4 centimetre a quadrant of circle of a circle of radius 1 centimetre is cut, यानी कि इस स्क्वायर के कॉर्नर से एक एक कॉर्नर से एक एक क्वाड्रेंट यहाँ पर कट हो रहा है, तो चार क्वाड्रेंट्स यहाँ पर कट हो रहे हैं। लेकिन हमें यहाँ पर देखना है कि ये जो क्वाड्रेंट है जिस सर्कल का भी पार्ट थे उस सर्कल का रेडियस क्या होगा, उसका रेडियस होगा यहाँ पर 1 centimetre. Next, and also a circle of diameter 2 centimetre is cut, like एक और सर्कल यहाँ पर कट हुआ, तो कौन-कौन से सर्कल्स ये कट हुए, ये तो पूरा सर्कल कट हुआ है, ये एक क्वाड्रेंट, ये दो क्वाड्रेंट, ये तीन और ये चार, ये टोटल चार क्वाड्रेंट्स यहाँ पर कट हुए हैं, एक सर्कल कट हुआ है। वैसे अगर आप देखें तो चार क्वाड्रेंट्स मिलके एक सर्कल बना लेते हैं, आगे इसे सिंपल फॉर्म में भी समझेंगे, लेकिन फ़िलहाल यहाँ देखें तो जो बीच वाला सर्कल है उसका भी रेडियस यहाँ पर 1 सेंटीमीटर ही आएगा, क्योंकि उसका डायमीटर 2 सेंटीमीटर गिवन है और डायमीटर का हाफ होता है रेडियस। नेक्स्ट हमें ये फाइंड करना है कि जो रिमेनिंग, अ, जो अब ये एरिया बचा है दैट इज़ ये जो ब्लू कलर से हमने यहाँ पर शेड करा हुआ है, जो रिमेनिंग जगह बची है इसका एरिया क्या होगा। तो स्टार्ट करते हैं, काफ़ी सिंपल है। अब पूरे स्क्वायर के एरिया में से किसे सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं यहाँ पर, ये जो रेड कलर के हमने एरियाज यहाँ पर करे हैं इसे, तो इन क्वाड्रेंट्स को अलग कलर से कर लेते हैं, ये हो जाएगा। नेक्स्ट, तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो है वो इक्वल होगा यहाँ पर, लाइक बना लेते हैं हम, ये हमारा शेडेड रीजन और ये हमने कर दिया क्योंकि ये ब्लू है, तो ये ब्लू जो शेडेड रीजन है वो इक्वल होगा area of square, that is पूरे स्क्वायर का एरिया माइनस दो तीन चीज़ें यहाँ पर, अ, दो चीज़ें यहाँ पर माइनस होंगी, एक तो एरिया ऑफ सर्कल और दूसरी चीज़ क्या माइनस होगी, minus area of 4 quadrants. तो अब इसे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लिख लेते हैं, तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन है वो हमारे पास आ जाएगा अब इक्वल That is area of square जो कि होगा साइड का स्क्वायर यानी कि A square minus area of circle हो जाएगा pi r square minus area of quadrant यानी कि चार क्वाड्रेंट है तो फोर मल्टीप्लाइड बाय एक क्वाड्रेंट का एरिया होगा theta upon 360, theta यहाँ पर 90 है, 90 divided by 360 multiplied by pi r square. और जब आप इसे कट करेंगे तो 90 और 360 कट हो जाएगा यहाँ पर, तो ये हमारे पास आ जाएगा नीचे फोर, फोर से फोर फिर कट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा that is A square minus pi r square minus pi r square. इसलिए हमने स्टार्टिंग में एक बार कहा था कि एक तरह से चार क्वाड्रेंट्स फॉर्म हो रहे हैं, तो ये एक तरह से चार क्वाड्रेंट्स मिलके कंप्लीट सर्कल यहाँ पर फॉर्म कर रहे होंगे, तो इसीलिए यहाँ पर जो दूसरा एरिया भी सब्ट्रैक्ट हो रहा है वो कंप्लीट एक सर्कल का ही सब्ट्रैक्ट हो रहा है। तो एरिया हमारे पास आएगा A square minus two pi r square. यहाँ पर हमने सिंपली इसे पाई आर स्क्वायर के फॉर्म में लिख लिया। अब यहाँ पर थोड़ी सी कैलकुलेशन ईजी हो जाएगी, तो पुट कर देते हैं बस। अब तो हमें वैल्यूज पुट करनी है। साइड का स्क्वायर है फोर का square that is sixteen minus two multiplied by three point one four multiplied by radius यहाँ पर है वन, तो वन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारे पास sixteen minus six point two eight. Just simply अब हम सिक्सटीन में से सिक्स पॉइंट टू एट को यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, और जब हम सिक्सटीन में से सिक्स पॉइंट टू एट को यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा nine point seven two centimetre square. So the area यहाँ पर जो एरिया हमारा कैलकुलेट होके आएगा शेडेड रीजन का, वो आ जाएगा nine point seven two centimetre square. इसे आप वैसे भी कर सकते थे, लाइक अगर आपको पाई थ्री पॉइंट वन फोर नहीं मानना था, ट्वेंटी टू बाई सेवन मानना था, फिर भी आगे बस कैलकुलेशन ही बचती। समझने वाला पोर्शन वो रेड कलर तक ही था, यहाँ तक, यहाँ तक समझना था कि कैसे हम सॉल्व करेंगे, बस अब नीचे कैलकुलेशन ही है और ये आपका एक्चुअली में एरिया आएगा उस ब्लू कलर के शेडेड रीजन का।